Hello guys, welcome back to my YouTube channel. So guys, जैसा जैसे आपने थंबनेल में देखा होगा गाइस, आज हम फाइव फाइव portal की reading करने वाले हैं। Five five portal means fifth May two thousand twenty three. Okay, so five ये मर्क्यूरी से रिलेट करता है या फिर बुध प्लैनेट से रिलेट करता है। ओके, सो एवरी मंथ में एक एंजेलिक पोर्टल्स होते हैं एज पर न्यूमरोलॉजिकल एस्पेक्ट, या फिर हम angel नंबर से भी इसको रिलेट करते हैं। ओके, सो चलिए देखते हैं कि, अ, फाइव फाइव portal आपकी ज़िंदगी में क्या लेकर आया है या फिर क्या होने वाला है in the month of May. Okay, so specifically month की reading है, बट मैंने जैसे कहा कि एवरी मंथ में एक एक पोर्टल्स होते हैं, तो उसी बेसिस पर मैं reading लेकर आई हूँ। ओके, सो आप ये मई मंथ की भी reading देख सकते हो या फिर मैं ये मई मंथ की reading है ऐसा आप मान के चलिए गाइस। ओके, सो चलिए देखते हैं कि, अ, फाइव फाइव portal आपकी ज़िंदगी में क्या लेकर आया है। उससे पहले मैं कुछ कार्ड्स ले डाउन करती हूँ for pile one and pile two. Okay, pile one यहाँ पर एन से लेकर जेड तक की पाइल है एंड पाइल नंबर टू यहाँ पर ए से लेकर एम तक की पाइल है। ओके, सो ये पाइल नंबर वन है एंड ये पाइल नंबर टू है। ओके गाइस, सो जो भी आपके पाइल है, जो भी आपका नाम, जो भी आपके नाम के इनिशियल्स है गाइस, आपको पिक करना है। नाम के इनिशियल रहेंगे इस दोनों पाइल में, आपको पिक करना है एंड टाइम स्टैम्प पे जाके आपको reading चेकआउट करनी है। Relates to five five portal. Pile one मेरे लेफ्ट हैंड पर है, पाइल नंबर टू मेरे राइट साइड पे है। Let's begin with pile one. Hey pile one, तो अगर आपने पाइल वन चूज करी है गाइस, अगर आपने अल्फाबेट्स एन से लेकर जेड तक को चूज करा है, दैट मीन्स अगर आपके इनिशियल्स एन से लेकर जेड तक में है, तो चलिए गाइस देखते हैं कि फाइव फाइव portal आपकी ज़िंदगी में क्या परिवर्तन लेकर आएगा, क्या चेंजेस लेकर आएगा। ओके, जैसे कि मैंने कहा कि फाइव फाइव portal ये एंजेलिक portal होते हैं जो कि एवरी मंथ आता है या फिर मंथली वाइज आते हैं गाइस। ओके, यहाँ पर अगर मैं साइकिक लेवल पर बात करूँ पाइल नंबर वन के लिए, जो कि मेरा स्टाइल है गाइस, मैं साइकिक लेवल पर कुछ चीज़ें बताती हूँ। यहाँ पर ना आप लोग, मुझे ऐसा नज़र आ रहा है कि आप लोग चीज़ों को एक्सेप्ट नहीं कर रहे हो गाइस। मतलब ना आप चाहते हो कि आ, मेरे हिसाब से जब तक सिचुएशन नहीं होती है, मेरे हिसाब से चीज़ें नहीं आती हैं, तब तक मैं किसी ऑप्शन की तरफ देखूंगी नहीं, किसी अपॉर्चुनिटी की तरफ देखूंगी नहीं। No doubt, no doubt pile one आपकी ज़िंदगी में ऑप्शंस आ रहे हैं, अपॉर्चुनिटीज आ रहे हैं, पर कहीं ना कहीं आप उसको देख नहीं रहे हो। एक तरीके से आप अपने कंफर्ट जोन से बाहर नहीं निकल रहे हो। ऐसी energy मिली है मुझे पाइल वन के लिए। यस गाइज, ये जनरल reading है, पर्सनल reading नहीं है, तो हर एक चीज़ आपसे रेजोनेट नहीं करेगी। बट यहाँ पर ना मुझे ऐसी energy मिली है कि कहीं ना कहीं ना आपके, आपने अपने अराउंड एक बाउंड्री सेट कर ली है या फिर आप अपने कंफर्ट जोन से बाहर नहीं निकल, निकल रहे हो। ओके, सो चलिए देखते हैं फाइव फाइव portal क्या चेंज या फिर क्या परिवर्तन आपकी ज़िंदगी में लेकर आया है या आएगा। ओके, यहाँ पर यस Ordinariness, card number 8। ये अगर मैं tarot में बात करूँ गाइस तो इसको हम एट ऑफ पेंटिकल्स भी बोलते हैं, ठीक है। कहीं ना कहीं मुझे ऐसा दिख रहा है पाइल नंबर, अ, 2, आप लोग पाइल, सॉरी पाइल नंबर 1 कि आप लोग ना, अ, मई में, दैट इज मई मंथ में काफ़ी ज़्यादा बिजी मुझे दिख रहे हैं आप। ओके, बिजी स्केड्यूल रहेगा आपका, वर्क, वर्क में बिजी हो सकते हो, आपकी पर्सनल life में बिजी हो सकते हो, बट ना कुछ, अ, बिजी मोमेंट्स या फिर बिजी सिचुएशन आपकी ज़िंदगी में रहेगा गाइस। ओके, जहाँ पर आप मेहनत करने वाले हो या फिर ना आप बहुत कोशिश लगाने वाले हो, ऐसा नज़र आ रहा है। ओके, जहाँ तक मैंने कहा साइकिक लेवल पर कि हो सकता है कि आप अपने कंफर्ट जोन से नहीं बाहर निकल रहे हो या फिर स्पेसिफिक सिचुएशन आपकी ज़िंदगी में नहीं आती है, तब तक आप किसी ऑप्शन की तरफ देखोगे भी नहीं। बट यहाँ पर ये कार्ड मुझे बता रहा है कि यस, आपकी ज़िंदगी में कुछ ऐसे सिचुएशंस आने वाले हैं मई में, कुछ ऐसे, आ, सिचुएशंस universe, universe कुछ अपॉर्चुनिटीज universe लेकर आने वाले हैं कि जहाँ पर आप बिजी होने वाले हो पाइल 1, ऐसा मुझे ये कार्ड बता रहा है। नो डाउट अभी आपकी ज़िंदगी में कोई, आ, खास चीज़ें नहीं हो रही है या फिर आपके मन मुताबिक चीज़ें नहीं हो रही है, कहीं ना कहीं मई मंथ, ओके, मई मंथ आपके लिए ये अपॉर्चुनिटी, ये ऑप्शन, ये सिचुएशन लेकर आएँगे कि जहाँ पर हो सकता है कि मई में आप चीज़ों को ग्रैब भी करो एंड कहीं ना कहीं अपने कंफर्ट जोन से बाहर निकलो उन चीज़ों को हासिल करने के लिए। ओके, यहाँ पर मुझे एक और मैसेज मिल रहा है गाइस, हो सकता है मई में आप कहीं आउटिंग जाने का भी प्लान करने वाले हो या फिर ऑलरेडी आप कर चुके हो कि मई में मुझे जाना है। ओके, तो यहाँ पर कुछ व्यूवर्स की energy हो सकती है कि मई में आप आउटिंग जाने का प्लान, प्लान कर रहे हो। ओके, 8 नंबर यहाँ पर लकी हो सकता है आपके लिए मई में, या फिर एट, एट आपका बर्थडे हो सकता है गाइस। ओके, मई में। चलिए देखते हैं यहाँ से भी, tarot से भी देखते हैं कि, अ, क्या मई मंथ आपके लिए ले, लेकर आया है या फिर क्या 5-5 portal आपके लिए लेकर आया है पाइल नंबर 1 के लिए। आपकी ज़िंदगी ना, अ, मुझे ऐसे दिख रहा है मई में बहुत सिंपल वे से आप ना चीज़ों को टैकल करने वाले हो, ऐसा मुझे नज़र आ रहा है गाइस। ओके, एंड ऐसी चीज़ें आपकी ज़िंदगी में आएगी कि बहुत स्टेबल रहेगी, हरी भरी रहेगी, लॉन्ग लास्टिंग रहेगी गाइस। जो कि मैंने कहा universe आपकी ज़िंदगी में 5-5 portal जो है, एंजेलिक portal जो है, कहीं ना कहीं आपकी ज़िंदगी में ऐसे ऑप्शंस लेकर आएँगी जो कि बहुत स्टेबल रहेंगी, लॉन्ग लास्टिंग रहेगी गाइस। जैसे आपसे रेजोनेट होता है वही लेना है क्योंकि जनरल reading है, ठीक है। सो चलिए देखते हैं, यहाँ पर 2 ऑफ कप्स का कार्ड है। यस, मैंने कहा था कुछ चीज़ें हैं आपकी ज़िंदगी में कि जिसके लिए आप वेट कर रहे हो, अपने कंफर्ट जोन से नहीं निकल रहे हो guys. And 2 ऑफ कप्स ने यहाँ पर कंफर्मेशन दे दिया है कि मई में ये अपॉर्चुनिटी आपकी तरफ आने वाली है गाइस।
सी थ्री ऑफ कप्स, लगातार टू ऑफ कप्स के बाद थ्री ऑफ कप्स, ओके। उसके बाद है यहाँ पर एट ऑफ सोर्ड्स एंड यहाँ पर है justice. Wow, pile number one. And यहाँ पर बॉटम ऑफ द डेक है guys knight of cups. Yes, आप इसी का ही इंतजार कर रहे हैं गाइस कि कुछ चीजें आपकी जिंदगी में आए, कुछ बड़े, कुछ गुड न्यूज मिले, ओके, जहां पर आप इंतजार कर रहे हो, जहां पर आप अपने कंफर्ट जोन से बाहर नहीं निकल रहे हो, कहीं ना कहीं मई मंथ में ये चीजें आने वाली हैं। ओके, यहाँ पर अगर मैं राशियों की बात करूँ तो कैंसर, पाइसेस, स्कॉर्पियो हो सकते हो, जेमिनी, लिब्रा, एक्वेरियस आप हो सकते हो। लिब्रा की energy यहाँ पर बहुत ज़्यादा प्रोमिनेंट है गाइस, ओके, जो कि जस्टिस कार्ड है। आपके लिए एक मेजर आर्कना निकला है गाइस, दैट मीन्स ना मे-, मेजर वे में, दैट इज अगर मैं कहूँ तो बहुत ही बड़े पैमाने में आपकी ज़िंदगी में मई मंथ ये बहुत ज़्यादा खास एंड लकी हो सकता है गाइस, क्योंकि मई में वो आप जो विश मांग रहे हो, जिस विश की आप वेट कर रहे हो, मई मंथ आपकी पूरी कर देगा, क्योंकि जस्टिस या ओवरऑल जस्टिस को बताता है। नो डाउट अभी हो सकता है कि आपके ज़िंदगी में, अ, कुछ ऐसे सिचुएशंस है कि जहाँ पर आपको ऐसा लग रहा है कि मेरे सिचुएशन से मैं बाहर ही नहीं निकल पाऊंगी, मेरे ज़िंदगी में कुछ आएगा ही नहीं। ये आपके सिर्फ थॉट्स हैं, ओके, सिर्फ आपके निगेटिव थॉट्स हैं। ये अभी हो, होगा कुछ व्यूवर्स के लिए, हो सकता है मई में भी आप ये सोचोगे, ओके, मई में भी ऐसे सिचुएशन, ऐसे थॉट्स आपके जहन में आएंगे, क्योंकि आपके ज़िंदगी आपके मुताबिक ही बदलने वाली है गाइज। यहाँ पे टू ऑफ कप्स है, थ्री ऑफ कप्स है, क्लियर कट मैसेज दे रहा है कि मई में आपकी ज़िंदगी में कोई पर्सन एंटर करेगा, चाहे वो प्रोफेशनल life में हो, चाहे वो पर्सनल life में हो, ओके, कोई ना कोई हाथ बढ़ाने वाला है, कोई ना कोई ऑफर आपको देने वाला है। ओके, कप्स कार्ड जहाँ पर रहते हैं ना गाइस, इमोशंस को दर्शाता है कि इमोशंस, आपके दिल की जो तमन्ना है वो आपकी पूरी होगी, तो ऐसे दिखाता है। थ्री ऑफ कप्स है, दैट मीन्स यस, आप लोग पार्टी शार्टी करने वाले हो मई में। मैंने जैसे कहा कि आप लोग घूमने का भी प्लान कर चुके हो, तो मई में हो सकता है कि आप लोग घूमने भी जाने वाले हो, आउटिंग जाने वाले हो। वैसे भी अभी छुट्टियां तो निकल रही है, छुट्टियां आई है, तो मई में हो सकता है कि आप लोगों ने प्लान किया है, तो समथिंग सेलिब्रेशन आपके life में होने वाला है मई में। कुछ व्यूवर्स के लिए यहाँ पर ना मुझे रोके की भी energy मिल रही है, तो रोका, एंगेजमेंट, marriage के भी चांसेस मुझे दिख रहे हैं मई में। ओके, यहाँ पर ना कुछ व्यूवर्स के लिए ये भी मैसेज है गाइस कि कोई लीगल मैटर से अभी अगर आप डील कर रहे हो, लंबे टाइम से आप जूझ, जूझ रहे हो कि कब मेरा लीगल मैटर सेटल हो जाएगा, किसी भी मामले में हो सकता है ये लीगल मैटर आपका मई में सेटल हो सकता है गाइस। तो एक तरीके से ओवरऑल जस्टिस universe आपको देने वाले हैं मई में, ठीक है, which is a major factor, major factor रहेगा आपकी ज़िंदगी में। बट ये चीज़ें होते समय माइंड में गाइस, ये चीज़ें होते समय आपके जहन में, आपके माइंड में बहुत ज़्यादा निगेटिव थॉट्स आने लगेंगे, तो उसको आपको कंट्रोल में रखना है।
ठीक है, ये सारे पॉजिटिव कार्ड्स है बट एक ही एट ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है। दैट मीन्स आपके माइंडसेट में, आपके जहन में निगेटिव थॉट्स आएंगे कि ये ऑप्शंस मेरे तरफ आए तो हैं बट ये मेरे लिए सही है या नहीं है, तो थोड़ा डाउटफुल नेचर आपका रहेगा। क्योंकि मैंने कहा कि ऑप्शंस, ऑफर्स आपकी ज़िंदगी में आएंगे, चाहे वो प्रोफेशनल लेवल पर हो चाहे वो पर्सनल life में हो, ठीक है, बट आपको निगेटिव थॉट्स लाना नहीं है, आपके माइंडसेट को सेट रखना है एंड ना निगेटिव चीज़ों को आपको आसपास भटकने भी नहीं देना है गाइस। ये आपकी माइंडसेट बता रहा है, आपका जहन, आपके जहन में जो चीज़ें होंगी ना वो चीज़ें ये प्रिडिक्ट कर रहा है। ओके, तो अपने थॉट्स को ही अपने आपको बांध कर नहीं लेना है गाइस। ओके, जैसा आप चाहते हो वही मई मंथ आपके लिए लेकर आने वाला है। कहीं ना कहीं बहुत खास एंड बहुत ही हैप्पी आपके लिए रहने वाला है मई मंथ। ओके, फाइव फाइव portal आपकी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा खुशियाँ, बहुत ज़्यादा हैप्पीनेस लेकर आने वाला है गाइस। ओके, बट आपके निगेटिव थॉट्स आप पर हावी नहीं होना चाहिए या नहीं होने देना है, ठीक है। सो यहाँ से, अ, कुछ कार्ड्स लेती हूँ गाइस मैं, यहाँ से देखते हैं क्या है आपके लिए एडवाइस, क्या है आपके लिए पाइल वन के लिए। Okay guys, so first card है आपके लिए it's time to release negativity. मैंने जो अभी कहा ना गाइस, वही मोनोलॉजी से भी निकला है। ओके, निगेटिव थॉट्स आएंगे मई में, कुछ निगेटिव सी हमारे life में जब सारी चीज़ें पॉजिटिव होने लगती है ना गाइस, तो ये फॉर श्योर है कि निगेटिव आना लाजमी है। और आप कोई भी पर्सन को देखिए, जब उसके life में सारे सारे सुख होते हैं, सा-, तमाम खुशियाँ होती हैं, फिर भी ना उसके माइंड को, उसके जहन को, उस, उसका जो माइंडसेट है ना, कभी पीस नहीं रहता है गाइस। उसके, उसके life में पीस नहीं रहता, वो चैन की नींद नहीं सोता है। तमाम खुशियाँ है, तमाम हैप्पीनेस है, फिर भी ना उसको कुछ चीज़ें वो सताती रहती हैं। तो यही कुछ व्यूअर्स के लिए मैसेज हो सकता है कि खुशियाँ तो आएंगी, हैप्पीनेस तो आपकी ज़िंदगी में आने वाली है मई में, पर कहीं ना कहीं आपके माइंड में बहुत सारी चीज़ें ना उथल-पुथल होंगी। ओके, या फिर निगेटिव थॉट्स आपकी ज़िंदगी में आएंगे, कोई निगेटिव आपको भराने की कोशिश करेगा तो आपको इग्नोर करना है। एंड दैट्स वाई बताता है कि it's time to release negativity. So अभी आपके जहन में कुछ निगेटिविटी आ रहा है, उसको रिलीज करिए गाइस, सो दैट ये मई में आपकी ज़िंदगी में नहीं आएगा या फिर ये थॉट्स आपके जहन में नहीं आएंगे। सेकेंड कार्ड है यहाँ पर a personal issue reaches resolution. Yes, मैंने अभी कहा कि आपके जो भी मसले रहेंगे पर्सनल, अ, life के रिलेटेड, किसी प्रॉब्लम के रिलेटेड, किसी सिचुएशन के रिलेटेड, ये मई मंथ में आप रिजोल्यूशन देखोगे। सो पर्सनल इशू के रिलेटेड आप, अ, चीज़ें आपकी ज़िंदगी में रिजॉल्व हो रही है ऐसा आप महसूस करने लगोगे guys. Expect powerful change. Okay, definitely मैंने जो कहा अभी कि expect powerful change, powerful changes आप देखोगे मई में। सो ये फाइव फाइव portal डेफिनेटली आपकी ज़िंदगी से निगेटिविटी हटाएगी, बस आपको जहन में नहीं लेना है गाइस। ओके, ये पॉजिटिव चीज़ें इसके वजह से आ रही है सो that आपके माइंड में कोई निगेटिव थॉट्स ना आए। ओके, बट हम थॉट्स को रोक नहीं सकते हैं, बट उसको कंट्रोल तो कर सकते हैं, ठीक है। सो यस, निगेटिव चीज़ें आपकी ज़िंदगी से हटने लगेंगी। पर्सनल life में आपके रिजोल्यूशंस आपको मिलेंगे मई में, एंड कहीं ना कहीं एक पावरफुल चेंज, एक पावरफुल शिफ्ट आप देखोगे जो आप एक्सपेक्ट कर रहे थे, पाइल नंबर वन, ठीक है guys. So yes, that's it guys, ये थी आपके लिए reading. आई होप गाइज ये आपसे रेजोनेट जरूर करेगा एंड यस, मुझे कमेंट्स में बताना ना भूलिए। So thank you for listening, bye bye, take care, God bless you and love you all. Hello pile two, तो अगर आपने ए से लेकर एम तक की, अ, पाइल चूज करी है गाइज, अगर आपके इनिशियल्स पाइल टू में आते हैं तो चलिए गाइज देखते हैं कि फाइव फाइव portal क्या चेंजेस आपकी ज़िंदगी में लेकर आया है। कहीं ना कहीं इन शॉर्ट अगर मैं बोलूँ गाइज तो फाइव फाइव portal मतलब एवरी मंथ में एक एंजेलिक पोर्टल्स रहते हैं एज पर नंबर्स या फिर एज पर angel नंबर्स, ठीक है। सो यस, इन शॉर्ट अगर मैं कहूँ तो ये मई मंथ की reading है गाइस, ओके, मई मंथ की reading है। तो चलिए देखते हैं कि मई में दैट इज फाइव फाइव portal आपकी ज़िंदगी में क्या लेकर आया है। अगर मैं साइकिक लेवल पर बात करूँ पाइल नंबर टू के लिए तो मुझे ऐसा मैसेज मिल रहा है कि कहीं ना कहीं ना आप ऐसा चाहते हो कि लक आपके साइड हो, लक आपके साइड रहे, कब आपकी किस्मत चेंज होगी, ये आप ऐसा महसूस कर रहे हो, या फिर आप चाहते हो कि जल्द से जल्द मेरी जिंदगी में लक फैक्टर आए, अबंडेंस आए, किस्मत मेरा साथ दे, भगवान मेरा साथ दे, क्योंकि आप लोगों ने ना बहुत हार्डशिप देखा है या फिर आप देख रहे हो। पाइल नंबर टू, एक तरीके से आपकी जिंदगी में सुकून नहीं है, पीस नहीं है, चीज़ें आपके मन मुताबिक नहीं हो रही है एंड इसके तहत हो सकता है कि आप लोगों ने ना बहुत सारी चीज़ों में आपको बिजी कर लिया है या फिर आप किसी ऑप्शन की तरफ नहीं जाना चाहते हो, नहीं बढ़ना चाहते हो एंड दैट्स वाई आप होप कर रहे हो कि किस्मत आपका साथ दे, डेस्टिनी आपका साथ दे। ओके, सो चलिए देखते हैं, ये साइकिक लेवल की reading है गाइस। नो डाउट मैंने यहाँ पे कोई भी कार्ड्स अभी तक देखा नहीं है, फिर भी मैंने energy के वाइज आपकी reading बताई है या फिर आपकी, अ, energy बताई है गाइस। ओके, सो चलिए देखते हैं, रिवील करते हैं ये कार्ड फाइव फाइव portal आपकी जिंदगी में क्या लेकर आया है पाइल नंबर टू के लिए। मोरालिटी, यस, कुछ मॉरल्स एंड कुछ एथिक्स आप फॉलो करने वाले हो पाइल नंबर टू, ठीक है। सी, मैंने जैसे कहा था कि, अ, कुछ चीजें आपकी जिंदगी में हुई नहीं है पहले, ओके, आपके मन मुताबिक बहुत सारी चीजें हुई नहीं है या फिर होने के बावजूद भी हो सकता है कि चीजें बिगड़ती हैं पाइल नंबर टू। ओके, तो यहाँ पर universe बता रहे हैं कि आपको ज्यादा सोचना नहीं है, अपने इथिक्स को ज्यादा पकड़ के नहीं रखना है गाइज, कि मेरे मुताबिक ही सारी चीजें होनी चाहिए, इसी टाइम पे होना चाहिए, उसी टाइम पे होना चाहिए, नहीं। ओके, मोरालिटी अगर मैं कहूँ तो ये <clears throat> अगर मैं कहूँ ना गाइस, तो ये tarot कार्ड में इसको, इसे king of queen of swords बोलते हैं, किंग नहीं क्वीन ऑफ सोर्ड्स बोलते हैं इसको। Okay, so queen of swords से मतलब ये बता रहा है, ये कार्ड मुझे ये बता रहा है कि नो डाउट आपके पास में ना बहुत ज्यादा डार्क फेजेस आप लोगों ने देखे हैं। ओके, एंड दैट्स वाई हो सकता है कि अभी आप ऐसा महसूस कर रहे हो कि चीजें मेरे मुताबिक क्यों नहीं हो रही है, क्यों मुझे लक साथ नहीं दे रहा है, क्यों मुझे डेस्टिनी साथ नहीं दे रहा है। अभी भी आपको ऐसा लग रहा है कि मेरे life में डार्कनेस ही है, क्या ईश्वर ने मेरे life में सिर्फ डार्कनेस ही लिखी है, सिर्फ अंधकार ही लिखा है। देखिए यहाँ पे क्लाउड्स है पीछे। ओके, सो universe बता रहे हैं कि नहीं, ओके, universe ने आपकी जिंदगी में तमाम खुशियां लिखी है, बट कोई आपके मॉरल्स है ना, उसको आपको सरेंडर करना है या फिर आपके खुद को सरेंडर करना है गाइस। ओके, यहाँ पर देखिए, यहाँ पे, अ, साइन जो है ये ऐसा है, दैट मीन्स आपको सरेंडर करना है एंड universe की तरफ आपको छोड़ना न, छोड़ना है, कोशिश नहीं करनी है, किसी चीज के पीछे भागना नहीं है। जितना आप भागोगे ना उतनी चीजें आपकी जिंदगी से आगे भागेगी गाइस। ओके, कंप्लीटली आपको सरेंडर करना है। पाइल टू क्लियर कट मैसेज है आपके लिए। ओके, कुछ व्यूअर्स, मैंने जैसे कहा कि आप अपने कंफर्ट जोन से बाहर ही नहीं निकल रहे हो एंड आपने अपने मॉरल्स को, अपने इथिक्स को ऐसे पकड़ के रखा है कि मेरे मुताबिक ही सारी चीजें होनी चाहिए, मैं जैसा चाहती हूँ, चाहता हूँ, उस हिसाब से ही सिचुएशन मेरे तरफ आनी चाहिए, बढ़नी चाहिए। ओके, कुछ व्यूअर्स की energy हो सकती है गाइस, मैं निगेटिव नहीं बोल रही हूँ, बट ऐसी energy मुझे यहाँ पर मिली है एंड दैट्स वाई universe बता रहे हैं कि चीजें आपके मुताबिक ही होगी मई, मई मंथ में या फिर फाइव फाइव portal, portal के बाद, पर आपको ना अपने कंफर्ट जोन से बाहर निकलना है गाइस। ओके, चीजों को ज्यादा होल्ड करके ना रखिए। ओके, ये होल्ड मैं ऐसा नहीं कह रही हूँ कि आपने ना हाथों से पकड़ के रखा है, ये आपने माइंडसेट से पकड़ के रखा है गाइस, अपने थॉट्स के जरिए पकड़ के रखा है। तो जो भी आपके जहन में चीजें रहेंगी ना कि एथिक्स रहेंगे, मॉरल्स रहेंगे, किसी स्पेसिफिक पर्सन के रिलेटेड, सिचुएशन के रिलेटेड कुछ रहेगा, उसको आपको रिलीज करना है एंड universe की तरफ छोड़ना है, आपको माइंडसेट से रिलीज करना है, तभी जाके आपके मुताबिक ही चीजें होंगी गाइस। ओके, अगर आप यहाँ पे मैनिफेस्टेशन कर रहे हो, प्रेयर्स कर रहे हो, तो आपको रिलीज करना है कि हाँ आपने प्रेयर किया है, मैनिफेस्टेशन किया है, ठीक है, तभी जाके universe करेंगे, उस पर काम करेंगे गाइस। आपने जहन में कुछ चीजें पकड़ के रखे हैं, अगर आपका कुछ past रहेगा, जो बुरा फेज रहेगा, उसको रिलीज करना है पाइल टू, ठीक है। चलिए देखते हैं यहाँ पर क्या है। क्वीन ऑफ सोर्ड्स है, तो मुझे यहाँ पर ऐसा नजर आ रहा है कि आप लोगों ने अपने पर्सनल life में बहुत डिफिकल्टीज देखे हैं, हार्ड फेज देखे हैं गाइज। ओके, तो चलिए देखते हैं यहाँ पर मई मंथ आपके जिंदगी में क्या परिवर्तन, क्या चेंज लेकर आया है। Five five portal, okay, five five portal. तो चलिए गाइस देखते हैं पाइल टू के लिए। फर्स्ट कार्ड लेते हैं आपके लिए, नाइन ऑफ सोर्ड्स। मैंने अभी कहा गाइस एंड वही कार्ड निकला है। ओके, आपने बहुत सारी चीजें ना अपने अंदर दबा के रखी हैं। आप रातों को सोते नहीं होंगे, आपके हेल्थ इश्यूज भी है गाइस। पाइल नंबर टू, यहाँ पे है high priestess, page of pentacles, lovers. Wow, beautiful energy pile number two. अब बेकार में ही टेंशन लेते हो गाइस। ओके, देखिए यहाँ पर energy दी लवर्स की निकली है and that to major arcana. आपके reading में दो मेजर अरकानाज है गाइस। ओके, आप बेकार में ही टेंशन लेते हो, अननेसेसरी आपने ना अपने आप को खोखला कर दिया है, मतलब अपने हेल्थ को भी आपने खोखला कर दिया है। इतना आप ओवर थिंक करते हो, इतना सोचते हो ना कि कहीं ना कहीं ये आपके हेल्थ पर असर करता है। पाइल टू, यहाँ पर देखिए बॉटम ऑफ द डेक फूल का कार्ड है, अगेन मेजर अरकाना। ओके, आपकी सोच की परे चीजें होंगी गाइस, बट कहीं ना कहीं मैंने जैसे कहा कि कुछ आपके इथिक्स रहेंगे, कुछ मॉरल्स रहेंगे कि वो आपको रिलीज करना है। हो सकता है, हो सकता है यहाँ पर बैड फेज भी रहे, बैड past भी हो सकता है, बुरा past हो सकता है, उसको रिलीज करना है तभी जाके ये सारी चीजें आएंगी आपकी जिंदगी में। क्लियर कट मैसेज है गाइस, मुझे यहाँ पर ना और बताने की जरूरत नहीं, क्योंकि पहला ही कार्ड ने मैसेज दिया है। नाइन ऑफ सोर्ड्स ये बता रहा है कि आपके दिमाग में, आपके माइंड में कुछ क्लटर्स चल रहा है, वो अभी निकालिए, अभी। अगर आप नहीं निकालोगे तो अगेन ये, अ, कैरी फॉरवर्ड होगा मई मंथ में। ओके, आपकी इंट्यूशन को आपको सुनना है, जो आपकी हायर सेल्फ, जो आपकी इनर वॉइस आपको बता रही है ना, उस पर आपको गौर करना है गाइस। ठीक है, यहाँ पर कुछ व्यूवर्स हो सकते हैं कि आपके रिलेशनशिप में, आपके कपल्स के बीच में कुछ लुपा, लुका छुपी का खेल चल रहा है गाइस, कि कुछ आपका जो partner है वो हिडन सीक्रेट्स, अ, रख रहा है या फिर खुले मन से सारी चीज़ें नहीं बताता है, इसी की वजह से हो सकता है कि आप परेशान हो। या आपका वर्क, वर्क प्रोफेशन में भी हो सकता है कि आपके, अ, life में कुछ ऐसे मसले चल रहे हैं प्रोफेशनल life में कि जहाँ पर आपको सारी चीज़ें नहीं बता रहे हैं। ये अभी की फेज हो सकती है गाइस। ओके, तो आपको टेंशन नहीं लेना है गाइस, सरेंडर करिए। ओके, ज़रूरी नहीं है कि जो आपके पर्सनल life में, प्रोफेशनल life में जो भी, अ, हिडन हो रहा है, जो आपको छुपा रहे हैं, बता नहीं रहे हैं, ज़रूरी नहीं कि वो आपको बताए। ठीक है, हो सकता है ये आपके लिए सही नहीं रहेगा, आपको जानने की ज़रूरत नहीं होगी, दैट्स वाई हो सकता है कि वो आपको शे-, आपसे शेयर नहीं कर रहे हैं, बता नहीं रहे हैं। तो आपको बेकार भी टेंशन नहीं लेना है, खुद को ओवरबर्डन नहीं करके लेना है, स्ट्रेस नहीं करके लेना है गाइस। अभी आप अगर कंट्रोल करते हो तो डेफिनेटली ये मई मंथ में आप अपने इनर वॉइस की सुनोगे, आप अपने ऊपर ध्यान दोगे। पाइल नंबर टू, ठीक है, एंजेलिक portal ये ऐसा portal है, बहुत स्ट्रॉन्ग portal होता है गाइस कि जहाँ पर हमारे एनर्जीज चेंज होती हैं। ओके, दैट्स वाई अभी इस reading के थ्रू आपको universe मैसेज दे रहे हैं पाइल टू आपको कुछ चीज़ें सरेंडर करना है जो आपके लिए तकलीफ देती हैं, जो आपके जहन को बहुत परेशान करती है, अपने आपके थॉट्स को परेशान करती है। निगेटिव लोगों को आपको अपनी ज़िंदगी से बाहर फेंकना है, आपके निगेटिव थॉट्स को भी बाहर फेंकना है एंड आपको अपनी इनर वॉइस की सुननी है गाइस। ठीक है, जब आप अपने हायर सेल्फ की इनर वॉइस की सुनोगे डेफिनेटली फिर मई मंथ में आप आपके पास जो भी अपॉर्चुनिटीज, जो भी ऑफर्स आपको आपकी तरफ आएंगे, जो गुड न्यूज़ आपकी तरफ आएंगे, वो आप ग्रैब कर लोगे गाइस। ठीक है, यहाँ पर लवर्स कार्ड है, फॉर श्योर गाइस आपकी ज़िंदगी में कोई पर्सन एंटर कर रहा है। अगर आपके रिलेशनशिप में कोई प्रॉब्लम्स है, आपके कपल्स के बीच में प्रॉब्लम्स है, अगर आप अपने निगेटिव थॉट्स को निकाल बाहर फेंकते हो और पॉजिटिवली हर चीज़ को लेते हो, तो आपका रिकन्सिलिएशन मुझे यहाँ पर दिख रहा है। ओके, आपके और आपके partner के बीच में सुलह भी हो सकती है। अगर आप सिंगल्स हो तो मई में कोई पर्सन आपकी ज़िंदगी में एंटर कर रहा है, पाइल नंबर टू, जिसके साथ हो सकता है अभी आप बात कर रहे हो, ऑनलाइन चैटिंग कर रहे हो, ऑनलाइन के थ्रू वो आपसे जुड़ा हुआ है, चाहे वो marriage प्रपोजल हो, चाहे वो आपका, अ, चाहे वो आपका फ्रेंड सर्कल हो गाइस। ओके, लेकिन किसी से आप लोग बात कर रहे हो जहां पर ये पर्सन आपको कांटेक्ट कर सकता है, मैसेज कर सकता है एंड कहीं ना कहीं ना उसका जो प्यार है वो जाहिर कर सकता है गाइस। ठीक है, यहाँ पर कुछ व्यूवर्स पैसों के रिलेटेड, जॉब के रिलेटेड भी परेशान हो रहे हैं, तो आपको टेंशन नहीं लेना है गाइस। आप लोग रातों को सो नहीं पाते हो, इतना टेंशन आप ले रहे हो ना कि आप रातों को सो भी नहीं पा रहे हो, तो टेंशन नहीं लेना है। कहीं ना कहीं आपका जो दर्द है, आपका जो पेन है, ये universe भली भांति जानते हैं एंड दैट्स वाई आपकी तरफ ऐसा ही आएगा जो आपके लिए सही है, जो आपके बेहतर के लिए है, but you have to control your emotions. तो मई में डेफिनेटली मेजर चीज़ें आपकी ज़िंदगी में होगी गाइस। ओके, यहाँ पर मुझे हायर स्टडीज़ भी दिख रही है, कुछ हायर अप करना चाहते हो, कुछ एक्स्ट्रा स्टडीज़ करना चाहते हो, तो उसके रिलेटेड भी अपॉर्चुनिटीज़ आ रही हैं। ओके, ये प्रोफेशन के वाइज भी हो सकता है, कुछ स्टडीज़ आप करना चाहते हो तो वो भी चीज़ें आपकी ज़िंदगी में आ रही हैं मई में। ऑफर्स आपकी ज़िंदगी में आएंगे एंड ऑफर से ज़्यादा ना आपकी ज़िंदगी में कोई पर्सन हाथ बढ़ाने वाला है गाइस। ओके, चाहे वो, अ, बिजनेस के रिलेटेड हो, पार्टनरशिप के रिलेटेड हो या फिर लव ऑफर हो। ठीक है, सो यहाँ पर जैसे कि मैंने कहा कि मई मंथ आपके ज़िंदगी में full of energy, full of, uh, enthusiasm, okay, excitement, fun, outing, घूमना, ऐसा मुझे नजर आ रहा है गाइस। ओके, तो जहाँ पर ये पर्सन आपकी जिंदगी में आएगा डेफिनेटली आपकी जिंदगी न्यू से शुरू होगी। हो सकता है कि अभी एंड होने के कतार में है, या फिर आप सोच रहे हो कि यार मेरी लव लाइफ भी एंड है, मेरे प्रोफेशनल लाइफ भी एंड है। ओके, मई में आप देखोगे कि आपकी प्रोफेशनल लाइफ भी बैलेंस हो रही है, कहीं ना कहीं आपकी लव लाइफ या फिर रिलेशनशिप भी आपकी बैलेंस हो रही है, क्योंकि पाँच नंबर ये बैलेंस को दिखाता है गाइस। तो कहीं ना कहीं मुझे आपकी professional life and personal life में बैलेंस दिख रहा है in the month of May, जो कि ये फाइव फाइव portal लेकर आएगा गाइस। ओके, एंड universe की तरफ से ये आपके लिए गिफ्ट रहेगा, आपके लिए तोहफा रहेगा, तो कबूल करिए, इस energy में ना रहिए। ओके, देखिए यहाँ पे पहला का नाइन ऑफ सोर्ड्स है एंड यहाँ पर लास्ट वाला कार्ड जो है सिक्स ऑफ, uh, सिक्स नंबर है, that is the lovers card है। क्लियर कट मैसेज है कि यहाँ पर रिलेशनशिप, marriage, किसी पर्सन के वाइज आप वेट कर रहे हो, वो पर्सन नहीं बढ़ रहा है, वो आपको भाव नहीं दे रहा है, आप जैसा एक्सपेक्ट कर रहे हो वैसे आपको रिस्पॉन्स नहीं दे रहा है। इसके तहत आप प्रेयर्स कर रहे हो, मन्नतें मांग रहे हो, आप चाहते हो कि कहीं ना कहीं आपकी लाइफ इसके साथ वापस जुड़े, वापस हो जाए, तो यही कुछ होगा। इन शॉर्ट मैंने कहा कि आप जहाँ पर वेटिंग कर रहे हो, इंतजार कर रहे हो, वही चीज मई में होगी गाइस। यहाँ पर मई में कुछ व्यूवर्स की energy मुझे मिल रही है कि आपको लव प्रपोजल मिल सकता है। अगर आप दोनों रेडी होते हो तो एंगेजमेंट या फिर रोका होने के चांसेस है गाइस। बट यहाँ पर ना लव कमिटमेंट आता हुआ मुझे दिख रहा है for the month of May, तो परेशान नहीं होना है गाइस। ओके, यहाँ पर मैंने दैट्स वाई कहा था कार्ड निकालने से पहले कहीं ना कहीं आप वेट कर रहे हो कि किस्मत आपका साथ दे या फिर लक फैक्टर आपके साइड से हो। ओके, तो दैट्स वाई यहाँ पर नाइन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है, जो कि मैंने पहले ही बताया था गाइस कि आप लोग बहुत परेशान हो एंड आपको कुछ चीजें रिलीज करनी है, नेगेटिव थॉट्स रिलीज करने हैं, past रिलीज करना है, पेन रहेगा आपका वो भी रिलीज करना है, तभी जाके you will, you will find the lovers, you will find a specific person in your life guys. ठीक है, एंड डेफिनेटली आएगा, but you have to control your emotions, control your thoughts, तभी जाके ये आएगा। ठीक है, सो चलिए देखते हैं यहाँ से मैसेजेस क्या है। Confidence is your key to success. तो अगर आपको आपके लाइफ में सक्सेस चाहिए, चाहे वो पर्सनल लाइफ हो, चाहे वो आपका प्रोफेशनल लाइफ, लाइफ हो, तो आपको यहाँ पे कॉन्फिडेंट रहना है कि यस universe मेरे लिए सारी चीजें करेंगे, बेहतर करेंगे, ऐसा आपको कॉन्फिडेंट रहना है गाइस, तभी जाके ये सी-, चीजें आप एक्सपीरियंस करोगे मई में।
ठीक है। सो कॉन्फिडेंस आपको बना के रखना है, जुटा के रखना है, ठीक है। हिम्मत बना के रखिए गाइस, एक्सपेक्ट पावरफुल चेंज। ये पाइल वन के लिए भी था, आपके लिए भी मैसेज है। मई में आप डेफिनेटली पावरफुल चेंजेस देखने वाले हो, भले ही अभी आप नहीं देख रहे हो, नहीं देख चुके हो अप्रैल मंथ तक, तो मई में आप डेफिनेटली पावरफुल चेंज देखोगे। कहीं ना कहीं डेस्टिनी आपके साथ रहेगी, लक आपके साथ रहेगा। एडजस्टमेंट्स आर रिक्वायर्ड। मैंने पहले ही कहा था गाइस कि यहाँ पर ना कुछ चीजें आपको रिलीज करना है, एडजस्ट करना है, कॉम्प्रोमाइज करना है, ठीक है। नो डाउट आपके जिंदगी में बहुत सारी चीजें universe लेकर आने वाले हैं मई में, बट आपको थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज करना है, एडजस्टमेंट करना है। उन्नीस बीस हर एक सिचुएशन में होता है, मन चाहा कोई भी हमें मिलता नहीं है गाइस। हंड्रेड परसेंट कोई भी इंसान सही नहीं होता है या हंड्रेड परसेंट पूरा नहीं होता है, ठीक है। सो आप चाहते हो वही चेंज होगा, but you have to adjust, okay. यहाँ पर देखिए सरेंडर टू divine, मैंने ये पहले ही कहा था आपको, divine को सरेंडर कर दीजिए। जो भी आपकी तकलीफ रहेगी ना, universe से शेयर करिए, डेफिनेटली universe सुनते हैं, divine सुनते हैं, एंड तभी जाके आप ना अपनी जिंदगी में न्यू स्टार्ट देखोगे, न्यू बिगनिंग देखोगे। फूल की तरह आप अपनी जिंदगी एंजॉय करोगे, या फिर इनोसेंटली ये चीजें आप एंजॉय करोगे जब ये चीजें, ये सिचुएशन आपकी जिंदगी में आएगी guys. You will enjoy a lot and you will you will literally gratitude आप दोगे। जब आप सरेंडर करोगे ना तो सारी चीजें universe आपके मुताबिक ही करेंगे, बट कुछ चीजें आपने ना पकड़ के रखी अपने जहन में, उसको रिलीज करिए, सरेंडर कर दीजिए divine को, ठीक है गाइस। तभी जाके आप फूल की तरह life एंजॉय करोगे इनोसेंटली, ठीक है। So that's it pile two, ये थी आपके लिए reading. आई होप गाइस एपिसोड रेजोनेट जरूर करेगा, एंड यस मुझे कमेंट्स में बताना ना भूलिए। So thank you for listening, bye bye, take care, God bless you and love you all.